Hello friends, welcome to mystudytime. BEGE105 में एक Novel है। Novel का नाम है The Binding Vines. इस Novel को Sashi Deshpande जी ने लिखा है। तो ये Novel स्टार्ट करने से पहले हम Novel के बारे में जान लेते हैं। Novel किसे कहते हैं, Novel का क्या-क्या टाइप्स है और एक Novel में सबसे बड़ी चीज़ जो Novel का क्या-क्या एस्पेक्ट होता है उसके बारे में इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को Like कर देना, Share कर देना and mystudytime YouTube channel को Subscribe कर लेना। तो आगे ये पूरा सीरीज आने वाला है bege105 में जो Novel है The Binding Vines, तो इसमें बहुत सारे यूनिट्स हैं। तो कई यूनिट्स में जैसे कि फर्स्ट यूनिट में आपको थीम देखने को मिलेगा, तो सेकेंड यूनिट में जो इस Novel का प्लॉट देखने को मिलेगा। तो ये जो हर एक यूनिट में अलग-अलग टॉपिक है, तो ये सीरीज में हम सारे टॉपिक को कवर करने की कोशिश करेंगे। जो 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 चीज़ मेन है यहाँ पर, जो जो हमें बहुत ही इम्पोर्टेंट है, वो सारे चीज़ हम कवर करेंगे। तो चलिए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखेंगे Novel किसे कहते हैं। तो यहाँ पर Novel का डेफिनेशन दिया गया है। A novel can be defined in broad term as a piece of prose fiction which dramatize life with the help of characters and situations. It presents some aspect of human experiences and creates real life atmosphere that is often gripping. तो Novel जो है ये एक प्रोज फिक्शन है। तो यहाँ पर कुछ Novel फिक्शन के ऊपर लिखा जाता है और Novel में क्या होता है, जो ह्यूमन एक्सपीरियंसेस होता है वो ऐड कर दिया जाता है। इसीलिए हमें Novel पढ़ने में ग्रिपिंग होता है, मतलब हमें पकड़ कर रखता है। एक Novel पढ़ते हैं तो लगता है कि ये हमारे लाइफ से जुड़ा हुआ है ये Novel, तो इसीलिए हम उस Novel को आगे पढ़ते रहते हैं। तो एक Novel क्या है, एक प्रोज फिक्शन है, ठीक है। तो आगे देखेंगे Novel का क्या-क्या डेफिनेशन है और बहुत सारे जो इंडियन नोवेलिस्ट हैं तो उनके हिसाब से Novel का क्या-क्या डेफिनेशन है ये भी डिस्कस करेंगे। A novel is fiction, that means it is an imaginary story, even though it is imaginary और fictitious, it is life like. यानी कि एक Novel फिक्शन होने के बावजूद भी ये हमारे लाइफ के साथ जुड़ा हुआ होता है। मुल्क राज आनंद कहते हैं कि Novel जो होता है इसका प्रोसेस इनहेल एक्सहेल के समान होता है, यानी कि निश्वास लेना और छोड़ना इसके समान, और ये लाइफ गिविंग इंस्पायरेशन होता है। और ये प्रोज पोएम की तरह होता है जो बॉडी एंड सोल को रिलीज करता है। उसके साथ साथ वो भी ये भी कहते हैं कि ये लाइफ का एक छोटे से हिस्से का एक मिराकल भी हो सकता है।
उसके आगे डी एच लॉरेंस कहते हैं, the novel is a perfect medium for revealing to us the changing rainbow of our living relationship. तो डी एच लॉरेंस का कहने का ये मतलब है कि Novel एक परफेक्ट मीडियम, मीडियम है जो कि हमारे जो चारों तरफ लिविंग रिलेशनशिप है तो उसके जो चेंजिंग रेनबो है, यानी, अ, रिलेशनशिप कैसे एक दूसरे के साथ अच्छे से जुड़ा हुआ होता है और कभी-कभी समय के साथ रिलेशनशिप कैसे बिखर जाता है, इसके बारे में Novel हमें परफेक्ट मीडियम है, परफेक्टली उस, अ, रिलेशनशिप को रिवील करता है। ये डी एच लॉरेंस कहते हैं। एक Novel लाइफ को ड्रामाटाइज करता है, यानी कि जो Novel में जो डिटेल्स यूज किया जाता है, जो सिचुएशंस यूज किया जाता है और Novel में जो कैरेक्टर्स होते हैं, they are like real life people, यानी कि वो लोग हमारी तरह एक रियल लाइफ पीपुल जैसे लगते हैं। They act, react, struggle, suffer and triumph as we do in in our life. तो जैसे हम हमारे ज़िंदगी में कुछ सिचुएशंस को लेकर एक्ट करते हैं, रिएक्ट करते हैं, हम रियल लाइफ में स्ट्रगल करते हैं, बहुत सारे जगह में सफ़र करते हैं और जीतने पर खुशी मनाते हैं, तो ये सारा जो चीज़ है, ये सारा जो कंपोनेंट्स है वो, अ, एक Novel में भी होता है। तो इसीलिए Novel इतना ग्रिपिंग होता है और हमें एक रियल लाइफ का फीलिंग देता है। एक Novel उस वक्त सक्सेसफुल होता है जब ऑथर क्या करता है, अपने राइटिंग से रीडर को चौंका देता है और उसे इंस्पायर करता है। और ये सब हो सकता है जब एक राइटर उसमें रियल लाइफ का एक पिक्चर वहाँ पर दिया गया होता है और हमारे जो रियल लाइफ में जैसे हमारे कुछ स्ट्रेंथ हैं, कुछ वीकनेस हैं, जो रिलेशनशिप है, ये सारी चीज़ें अगर एक Novel में है तो वो Novel ज़रूर सक्सेसफुल होता है। ए नोवेलेट और a novella is a narrative between the short story and the novel in length. The accepted length of a novel is usually more than 50,000 words. Anything shorter than that is called a novella. Length में शॉर्ट स्टोरी एंड Novel के बीच में जो एक राइटिंग रहता है उसे हम नोवेला कहते हैं, यानी कि जो शॉर्ट Novel होता है उसे नोवेला या, या फिर नोवेलेट कहते हैं। The English name novel is derived from Italian word novella meaning a little new thing. जो Novel वर्ड है, इंग्लिश नेम Novel वर्ड है, वो इटालियन नेम नोवेला से लिया गया है। तो नोवेला जो वर्ड है वो इटालियन वर्ड है और इसका मीनिंग होता है ए लिटिल न्यू थिंग, यानी कि एक छोटा सा नया चीज। एक Novel में कुछ ऐसा चीज होना चाहिए जो कि रीडर को उसमें ग्रिप करके रखे और रीडर, रीडर को अलाइव करके रखे और स्टोरी हमें कुछ इम्पोर्टेंट मैसेज देता हो, कुछ ऐसा होना चाहिए ताकि लोगों में इंटरेस्ट बना रहे। एक Novel को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए बहुत सारे एलिमेंट्स होते हैं, बहुत सारे एस्पेक्ट्स होते हैं।
So the different aspects of a novel are theme, plot, characterization, point of view, place and time, narrative techniques, style and structure. तो ये जो सारी चीज़ें हैं ये Aspects of Novel हैं, यानी कि एक Novel में ये सब चीज़ें रहते हैं और ये सब चीज़ें मिलकर एक Novel को एक परफेक्ट Novel बनाते हैं। एक Novel का जो सेंट्रल आइडिया होता है वो थीम ही होता है और थीम बेस्ड होता है एन आर्गुमेंट के ऊपर, कुछ इश्यूज के ऊपर, और जिसके चारों तरफ जो Novel का स्टोरी है वो उसे उसके चारों तरफ ही घूमता रहता है। तो यहाँ पर जो थीम है ये Novel का प्लॉट नहीं होता है, ना कि ये स्टोरी होता है। एक एग्जाम्पल मैं यहाँ पर देना चाहता हूँ। जो Novel लिखा जाता है ना, तो वहाँ पर एक नोवेलिस्ट ये नहीं कहता कि ये इस Novel का सेंट्रल थीम है या फिर सेंट्रल आइडिया है। वो आपको जज करना पड़ेगा, आपको गैस करना पड़ेगा कि इस Novel का सेंट्रल आइडिया या फिर जो थीम क्या है। जैसे कि मान लो एक फेमिनिज्म के ऊपर एक Novel लिखा गया है, लेकिन उस Novel के अंदर कहीं पर ये नहीं लिखा होगा कि ये फेमिनिज्म के ऊपर लिखा हो है। आपको ये गेस करना पड़ेगा। वहाँ पर फीमेल डोमिनेंट कैरेक्टर है तो वहाँ पर फीमेल के ऊपर ज़्यादा पावर दिया गया है, तो आप ये सोच सकते हैं कि ये एक फेमिनिज्म के ऊपर लिखा गया Novel है। ये आप सिर्फ सोच सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको और एक एग्जाम्पल देना चाहता हूँ। आप सब लोग तो बाहुबली देखा होगा। बाहुबली जो मूवी है, मैं आपको कहूँगा कि बाहुबली का जो थीम है वो रामायण एंड महाभारत से इंस्पायर है, ठीक है। तो ऐसा कैसे आप क्वेश्चन करोगे? तो मैं कहूँगा कि जैसे महाभारत में दो भाई, दो ग्रुप्स थे, जैसे कि पांडव और कौरव, तो यहाँ पर भी जो बाहुबली है, यहाँ पर भी दोनों भाइयों को एक पॉजिटिव साइड में रखा गया है, दूसरे को नेगेटिव साइड में रखा गया है। बाहुबली में जैसे वो प्रभास जैसे उस राज्य को छोड़कर चले जाते हैं, वो रामायण से लिया गया है, जैसे राम वनवास जाते हैं। तो मैं ये सोच सकता हूँ कि ये जो बाहुबली का थीम है वो रामायण एंड महाभारत से लिया गया है। तो ऐसा आप सोच सकते हैं कि ये Novel का थीम ये हो सकता है, लेकिन Novel के अंदर ये कहीं नहीं लिखा होगा कि ये इस Novel का थीम है, ठीक है। I hope theme के बारे में आप समझ गए होंगे। यहाँ पर आपको थीम एंड प्लॉट के बारे में जो डिफरेंस है वो आपको पता चल जाएगा। तो प्लॉट क्या होता है, जो स्टोरी होता है उसका फ्रेमवर्क होता है। आपने एक स्टोरी का थीम सोच लिया तो उस थीम के ऊपर आप कैसे एक स्टोरी बिल्ड करेंगे उसे हम प्लॉट कहेंगे। तो प्लॉट का हमेशा से एक बिगिनिंग होता है, मिडिल होता है और एक एंड होता है। और एक प्लॉट में बहुत सारे छोटे-छोटे सब प्लॉट्स भी हो सकते हैं। जैसे कि यहाँ हम पढ़ने वाले हैं The Binding Vines Novel, तो यहाँ पर उर्मी का जो दुख भरा स्टोरी ये आपका मेन प्लॉट हो गया। उसके साथ साथ आपको पढ़ना है मीरा के भी स्टोरी पढ़ना है और कल्पना के भी स्टोरी पढ़ना है। तो ये छोटे-छोटे जो स्टोरी हो गया ये सब प्लॉट हो गया।
इसके साथ साथ ये जो सेंट्रल आइडिया है, उर्मी का जो दुख भरा स्टोरी है, उसके साथ साथ मीरा का भी स्टोरी यहाँ पर जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पर ये जो सेंट्रल आइडिया यानी कि जिसे हम थीम कहेंगे, इस Novel का थीम क्या हो गया? तो theme of human relationship and death. तो इसे हम इस Novel का थीम कह सकते हैं। तो आगे इसके बारे में पढ़ेंगे। कैरेक्टर वो लोग होते हैं जिसके जरिए हमें उस Novel के स्टोरी के बारे में, प्लॉट के बारे में पता चलता है, और कैरेक्टर वही चीज़ करते हैं जो राइटर उन कैरेक्टर के जरिए करवाना चाहता है। तो हम कह सकते हैं अगर कैरेक्टराइजेशन पावरफुल है तो वो हमारे मेमोरी में ज़्यादा दिन तक रहता है, जैसे कि बाहुबली में के केस में हो गया। तो कैरेक्टर के जरिए हमें उस स्टोरी का जो थीम है उसके बारे में पता चलता है और वो कैसे धीरे धीरे आगे बढ़ता है वो कैरेक्टर के जरिए आगे बढ़ता है। जो पॉइंट ऑफ व्यू होता है वो हमें ये बताता है कि एक स्टोरी को कैसे लिखा गया है, यानी कि यानी कैरेक्टर को कैसे इंट्रोड्यूस किया गया है। यानी जो कैरेक्टर होते हैं वो खुद बता रहे हैं स्टोरी या फिर वो धीरे धीरे टाइम के साथ आगे बढ़ते जा रहे हैं और स्टोरी हमें पता चलते जा रहा है। तो अगर एक नरेटर खुद का स्टोरी कह रहा है तो उसे हम फर्स्ट पर्सन नरेशन कहेंगे। अगर वो एक स्पेसिफिक टाइम से अभी प्रेजेंट टाइम तक बता रहा है तो यानी कि उसे पास्ट का सारे एक्सपीरियंसेस पता है, पास्ट का जो इवेंट के बारे में पता है, लेकिन आगे क्या होने वाला है ये पता नहीं। तो ये फर्स्ट पर्सन नरेशन है, ठीक है। उसके साथ साथ और एक थर्ड पर्सन नरेशन होता है, उसके बारे में देख लेते हैं। The third person narrator provides an omniscient point of view. He knows everything that is to take place in the story and he is the agent who describes and controls actions, motives and thoughts. जो थर्ड पर्सन नैरेटिव होता है उसको सब पता होता है स्टोरी क्या-क्या आगे होने वाला है। तो अगर मैं उसे एग्जाम्पल के साथ बताऊं तो मैं सेम स्टोरी को बताऊंगा बाहुबली में। बाहुबली में जो कटप्पा महेंद्र बाहुबली को जो बता रहा था जो स्टोरी, वहाँ पर वो थर्ड पर्सन था, इसीलिए उसे जो पास्ट के सारे के सारे स्टोरी उसे पता था, इसीलिए वो महेंद्र बाहुबली को सब कुछ बता पाया था। तो इसे हम कहेंगे थर्ड पर्सन नरेटर नरेशन। तो यहाँ पर हमें बताया गया है कि एक Novel में एक प्लेस एंड टाइम होना जरूरी है। सबसे पहले हम बात करेंगे प्लेस के बारे में। तो प्लेस के बारे में आपको डायरेक्टली नहीं पता चलेगा, आपको उस Novel का सेटिंग देखकर आपको पता चलेगा कि वो कौन सा प्लेस हो सकता है। जैसे आप याद कर लीजिए आर के नारायण के मालगुडी डेज। मालगुडी डेज में आपको प्लेस एग्जैक्टली नहीं बताया गया है, एक फिक्शनल प्लेस के बारे में वहाँ पर बताया गया है, लेकिन उस विलेज को देखकर, वहाँ के कैरेक्टर्स को देखकर, वहाँ के जो कल्चरल वो जो कपड़े पोशाक हैं उनको देखकर आपको एक प्लेस याद आ जाएगा, जो कि हम कह सकते हैं वो शायद उसी प्लेस से इंस्पायर हो, उसी प्लेस से लिया गया हो। तो इसी तरह एक Novel को एक स्पेसिफिक स्पेस दिया जाता है, ठीक है, स्पेसिफिक एक प्लेस दिया जाता है।
यहाँ पर कैरेक्टर्स शायद इंडियन हो सकते हैं, लेकिन वो जो Novel का प्लेस वो इंग्लैंड भी हो सकता है। कुछ Novel में ऐसा हुआ है, लेकिन यहाँ आपको इजीली समझ में आ जाएगा आर के नारायण का जो मालगुडी डेज Novel है, वहाँ पर आपको जो ट्रेडिशन एंड कल्चर वहाँ पर दर्शाया गया है, तो उसके जरिए आपको एक प्लेस के बारे में पता चलता है। और यहाँ पर हम बात करेंगे गॉथिक Novel के बारे में। गॉथिक Novel क्या होता है, जिसमें भूत प्रेत या फिर एक कैसल के बारे में डिस्क्राइब किया गया होता है, तो वहाँ पर भी कुछ अलग एक प्लेस के बारे में डिस्क्राइब किया जाता है। तो आई होप प्लेस के बारे में आपको समझ में आ गया होगा। अब बात करेंगे जो टाइम है, टाइम क्या काम करता है एक Novel में, उसके बारे में बात करेंगे। तो क्या होता है, टाइम का मतलब दो चीज़ को दर्शाता है, यानी कि एक क्लॉक टाइम एंड एक साइकोलॉजिकल टाइम। जो ज़्यादातर Novel होते हैं, जो एटीन एंड नाइनटीन सेंचुरी के Novel होते हैं, वो एक क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में होता है। जैसे एक बच्चा पैदा होता है तो वो चाइल्डहुड देखता है, उसके बाद धीरे धीरे एडल्टहुड, उसके बाद आगे जाके वो बूढ़ा होता है। ठीक उसी तरह एक Novel में क्या होता है, एक चाइल्ड को अगर दिखाया गया है तो क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में वो धीरे धीरे कैसे जवान हो गया और उसके बाद कैसे बूढ़ा हो गया, ठीक उसी पैटर्न में उस उस, उस Novel को आगे बढ़ाया जाता था। लेकिन जो साइकोलॉजिकल टाइम है वो कॉन्स्टेंटली चेंज होता रहता है, जैसे कि पास्ट टू प्रेजेंट हो गया, प्रेजेंट टू फ्यूचर हो गया, तो ऐसे चेंज होता जाता है। Novelist who make use of the psychological time to narrate their story take the help of techniques such as flashback, dreams and fantasies. तो यहाँ पर जो साइकोलॉजिकल Novel होता है वहाँ पर उस स्टोरी को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए वहाँ पर एक चीज़ का यूज किया जाता है जिसे हम फ्लैशबैक कहते हैं, ड्रीम्स कहते हैं या फिर फैंटेसीज कहते हैं। तो उस स्टोरी को क्या किया जाता है, जो फ्लैशबैक में दिखाया जाता है, यानी कि प्रेजेंट मोमेंट से धीरे धीरे पास्ट की तरफ बढ़ता चला जाता है, तो वहाँ पर वो जो क्रोनोलॉजी का सीक्वेंस था वो बिगड़ जाता है। ठीक है, तो एक Novel में टाइम का इसी तरह से इम्पोर्टेंस है। ड्रामाटाइजेशन का मतलब होता है टेलिंग एंड शोइंग। तो एक Novel के अंदर कुछ कैरेक्टर्स होते हैं जो आपस में बात करते रहते हैं, तो वो जो बातचीत होता है वो डायलॉग्स में होता है, लॉन्ग पैसेज में होता है, तो उसे कहेंगे हम टेलिंग मोड। ठीक है, लेकिन एक Novel के अंदर जो जो भी एक्टिविटीज होता है उसे कहेंगे हम क्या, शोइंग मोड। ठीक है, तो लोगों को ज़्यादा इंटरेस्ट शोइंग मोड में रहता है, क्योंकि लोगों को ये जानने में ज़्यादा इंटरेस्ट होता है कि आगे क्या होने वाला है, क्या हैपनिंग होने वाला है, तो इसीलिए लोग ज़्यादा प्रेफर करते हैं जो शोइंग मोड होता है। लोग वो जो लॉन्ग पैसेज में वो लोग बातचीत जो करते हैं वो लोग पसंद नहीं करते हैं, इसीलिए उनका इंटरेस्ट ज़्यादा जो शोइंग होता है उसकी तरफ होता है। इसीलिए नॉवेलिस्ट क्या करते हैं, शोइंग एंड टेलिंग इन दोनों को मिलाकर एक बैलेंस क्रिएट करते हैं Novel के अंदर। एक पॉपुलर सेइंग है जिसे कहते हैं स्टाइल इज द मैन. तो हर एक ऑथर का अलग-अलग स्टाइल होता है। तो स्टाइल क्या सूचित करता है, आप जो ऑथर हैं वो किसी तरीके से किस तरह से अपना जो लैंग्वेज है उसे यूज करते हैं, एक्सप्रेशन है उसे यूज करते हैं। तो हर एक ऑथर का अलग-अलग स्टाइल होता है।
तो जो ऑथर ज़्यादा अच्छी तरह से उस लाइन को, उस सेंटेंस स्ट्रक्चर को ज़्यादा अच्छी तरह से यूज करेगा, वो Novel उतना इंटरेस्टिंग होगा। तो ये हो गया Novel का स्टाइल। तो यहाँ तक हमने देखा Novel का जो डिफरेंट एस्पेक्ट है। अब देखेंगे क्या-क्या टाइप्स ऑफ नोवेल्स हैं, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। जो फर्स्ट टाइप ऑफ Novel है उसका नाम है पिकारेस्क्यू Novel. जो वर्ड पिकारेस्क्यू है इसका मतलब होता है पिकारो, व्हिच मीन्स ए रॉक, ठीक है। ये एक स्पेनिश वर्ड है। और पिकारेस्क्यू Novel जो होता है ये स्टोरी ऑफ द एडवेंचर होता है। यहाँ पर कुछ मेंस एंड वोमेन का जो एडवेंचर स्टोरी है उसे, उसके बारे में डिस्क्राइब किया जाता है। जैसे कि यहाँ पर एग्जाम्पल्स में एक स्पेनिश जो Novel है उसके बारे में लिखा गया है जिसका नाम है डॉन क्विहोटे। इसे रॉबिन्सन क्रूसो ने, ने लिखा है। रॉबिन्सन क्रूसो ने बहुत सारे ऐसे एडवेंचर Novel लिखा है। उसके साथ साथ मॉल फ्लैंडर्स जिसे डैनियल डिफो ने लिखा है। जो गॉथिक Novel है ये गोथ्स वर्ड से लिया गया है। जो गोथ्स का मतलब होता है एक जर्मन, जर्मनिक ट्राइब को डिस्क्राइब करता है। और गॉथिक Novel में क्या होता है, जो कैरेक्टर्स होते हैं उन, उनमें सुपरनेचुरल पावर होता है। यहाँ पर कैसल के बारे में डिस्क्राइब किया जाता है, हॉन्टेड हाउस के बारे में भी यहाँ पर दर्शाया जाता है, उसके साथ साथ घोस्ट्स के बारे में भी यहाँ पर कहा जाता है। और ये जो गॉथिक Novel है ये मॉडर्न फिल्म में जो हॉरर फिल्म होता है वहाँ पर गॉथिक Novel का यूज किया जाता है। एपिस्टोलरी Novel, एपिस्टल का मतलब होता है लेटर, यानी जो इस टाइप के Novel में जो मेन कैरेक्टर्स होते हैं वो एक्सचेंज ऑफ लेटर, यानी कि लेटर के जरिए बात करते हैं। आपने अगर हॉलीवुड मूवी द नोटबुक देखा होगा तो वहाँ पर, अ, चिट्ठियों का क्या, अ, इम्पोर्टेंस है वो आपको पता चल जाएगा। तो यहाँ पर जो एपिस्टोलरी Novel ये एटीन सेंचुरी में ज़्यादा पॉपुलर हुआ था और सैमुअल रिचार्डसन का जो पैमेला है, क्लारिसा है और फैनी बॉर्निस जो एवेलिना है, ये सारे के सारे एपिस्टोलरी Novel के एग्जाम्पल्स हैं। तो साइकोलॉजिकल Novel में क्या होता है, जैसे कि ये नेम सजेस्ट करता है, साइकोलॉजिकल Novel में हमें कैरेक्टर्स के जो इनर मोस्ट मोटिव्स क्या हैं, उनका डिजायर्स क्या है, वो जानना होता है। यहाँ पर उसका जो फीलिंग्स होता है वो उसके एक्शंस के जरिए, अ, उसका काम के जरिए और एक्सपीरियंसेस के जरिए हमें पता चलता है। साइकोलॉजिकल Novel के कुछ एग्जाम्पल्स यहाँ पर दिया, दिया गया है, जैसे कि जेम्स जॉयस, यूलिसिस एंड जो अनीता देसाई, अरुण जोशी, Sashi Deshpande, इन सबने भी कुछ, अ, साइकोलॉजिकल नॉवेल्स भी लिखा था। तो यहाँ पर हिस्टोरिकल Novel में क्या होता है, इसका जो सेटिंग होता है और कैरेक्टर्स होता है वो हिस्ट्री से लिया जाता है, ठीक है, इतिहास से लिया जाता है। बहुत सारे इंडियन राइटर्स भी थे जिन्होंने हिस्टोरिकल Novel लिखा था। तो एक रीजनल Novel में एक पार्टिकुलर ज्योग्राफिकल लोकेशन के ऊपर Novel बेस्ड होता है। तो यहाँ पर थॉमस हार्डी का वेसेक्स जो है वो साउथ इंग्लैंड के साउथ वेस्ट एरिया को उन्होंने वेसेक्स नेम दिया है और उसके बारे में यहाँ पर उन्होंने Novel लिखा है, तो इसे कहेंगे हम रीजनल Novel. यहाँ पर आर के नारायण का जो मालगुडी डेज है वो भी साउथ इंडिया का उन्होंने एक इमेजिनरी टाउन चुना है, तो उसे भी आप रीजनल Novel के अंदर ले सकते हैं। तो ये था कुछ बेसिक टाइप्स ऑफ नोवेल्स। उसके आगे और अदर फॉर्म्स भी हैं, जैसे कि यहाँ पर आ, कुछ फेमिनिस्ट Novel हैं, कुछ एसेंशियल या फिर मेटाफिजिकल Novel हैं। तो यहाँ पर जैसे कि बहुत सारे टाइप्स आ गए हैं। तो हमने यहाँ पर छः बेसिक टाइप्स ऑफ Novel के बारे में डिस्कस किया। उसके साथ साथ कुछ अदर फॉर्म्स ऑफ Novel के बारे में यहाँ पर लिखा गया है। जैसे टाइम आगे बढ़ता चला गया, टाइम के साथ साथ कुछ अदर फॉर्म्स ऑफ नोवेल्स उसके साथ साथ एमर्ज हुए, जैसे कि डायस्पोरिक Novel हो गया, फेमिनिस्ट Novel हो गया, उसके साथ साथ मेटाफिजिकल Novel हो गया। और टाइम के साथ साथ यहाँ पर कुछ लिटरेरी मूवमेंट्स हुआ था और उसके साथ साथ नए थ्योरीज भी आने लगे। तो उसके साथ क्या हुआ, post modernism, post colonialism, naturalism, realism, ऐसे कई सारे फॉर्म्स आ गए और उसके साथ साथ जो Novel को और भी स्ट्रॉन्ग करते गए। ठीक है, तो आई होप ये जो वीडियो है ये आपको समझ में आ गया होगा। तो आज के इस वीडियो में हमने डिस्कस किया novel, types of novel and aspects of novel. तो ये Novel सीरीज का फर्स्ट पार्ट था। तो BEGE105 में आपका The Binding Vines novel दिया गया है। तो इस सीरीज को हम आगे कंटिन्यू करेंगे। तो ये बेसिक ऑफ Novel था। नेक्स्ट पार्ट में हम origin of novel in India उसके बारे में डिस्कस करेंगे और आगे हम The Binding Vines novel को डिस्कस करेंगे। तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को Like कर दीजिए, Share कर दीजिए and mystudytime YouTube channel को Subscribe कर लीजिए। Thank you.